Hey guys, let's cook with Suchita channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको तिब्बतियन डिश थुक्पा की रेसिपी बता रही हूँ। ये वन पॉट मील है। बारिश के मौसम में हम लोग को गरम गरम सूप पीने में अच्छा लगता है और हम लोग चाहते हैं कि साथ में पेट भी भर जाए। ये उसी तरह की रेसिपी है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूँ, उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आइए देखिए कैसे बनेगा। इसके लिए एक बर्तन में मैं पानी उबालने के लिए रखी हूँ और उसमें मैं आधा चम्मच नमक और एक चम्मच वेजिटेबल ऑयल डाल करके नूडल्स को बॉईल करने के लिए रख दे रही हूँ। मैं नूडल्स को 90 परसेंट कुक करूँगी। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है नूडल्स को, बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, नहीं तो ये खाने में अच्छा नहीं लगेगा। देखिए नूडल्स बॉईल हो चुका है। अब मैं इसे एक छन्नी में ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ। नूडल्स का मैं पानी छान दी हूँ और मैं इसमें वेजिटेबल ऑयल लगा दे रही हूँ नूडल्स में, ताकि नूडल्स आपस में चिपके नहीं, अलग-अलग रहे। और इन्हें मिक्स कर ले रही हूँ तेल को अच्छी तरह से नूडल्स में। साथ ही में ये ठंडा भी हो जाएगा नूडल्स हमारा। दूसरे बर्तन में मैं पानी रख करके रफली चॉप्ड सब्जियों को मैं डाल करके vegetablestock बना ले रही हूँ। जो भी सब्जियों का पार्ट बचा हुआ है उसे डाल करके मैं बॉईल कर रही हूँ, स्टॉक बना रही हूँ। जैसे रफली चॉप्ड पत्ता गोभी, टमाटर, गाजर, शिमला मिर्च, बीन, हरे प्याज सब डाल करके मैं बॉईल कर रही हूँ मीडियम फ्लेम पर ढक करके। और मैं दूसरी तरफ टमाटर को भून ले रही हूँ गैस पर। गैस पर जाली रख करके इस तरह से टमाटर को भूनना है। मैं इसका मोमो चटनी बनाऊंगी।
थुक्पा में ये मोमो चटनी काफ़ी अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। मैं टमाटर का स्किन इस तरह से निकाल ले रही हूँ क्योंकि ये गर्म है, इसीलिए मैं हाथों से नहीं निकाल रही हूँ। आप चाहे तो ठंडा करके हाथों से निकाल लें सारे ऊपर के टमाटर के छिलके को। टमाटर के छिलके निकाल दी हूँ और मैं इसे रफली चॉप्ड कर ली हूँ टमाटर को और मैं मिक्सर जार में डाल दे रही हूँ भुने हुए टमाटर को काट करके। और मैं इसमें आठ दस लहसुन, दो तीन हरी मिर्च और मैं कश्मीरी रेड चिल्ली को गर्म पानी में सोख करके डाल रही हूँ। छः सात रेड चिल्ली है और थोड़े से धनिया के पत्ते, थोड़े से हरे प्याज भी डाल दे रही हूँ और मैं इसमें नमक डाल दे रही हूँ ऊपर से और इसका एक पेस्ट तैयार कर लूँगी। मैं ढक्कन लगा करके इसका एक दरदरा पेस्ट बना ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, इस तरह से दरदरा रहेगा। आप चॉपर में भी कर सकते हैं। मैं पल्स मोड पे चला करके इसे पीसी हूँ। अब एक बोल में ट्रांसफ़र कर ली हूँ। देखिए यहाँ vegetablestock हमारा रेडी हो रहा है, बॉयल हो रहा है। मैं एक बार चला दे रही हूँ। अभी थोड़ा और पकाऊंगी। इधर मैं सब्जियों में ली हूँ गाजर, बीन्स, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी और मशरूम। मैं गैस पर कढ़ाई रख दी हूँ। उसमें मैं एक बड़ा चम्मच वेजिटेबल ऑयल डाली हूँ और मैं इसमें सबसे पहले बीन्स काट करके डाल रही हूँ। बीन्स को इस तरह से तिरछे में काटना है। गाजर को इस तरह से पतले पतले जुलियन में मैं काटी हूँ। सब्जियों का शेप का ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है इस तरह के रेसिपी में। अब मैं मशरूम डाल दे रही हूँ। मैं हाई फ्लेम पे इन सब सब्जियों को भून रही हूँ। अब मैं इसमें पत्ता गोभी डाल दे रही हूँ। इस तरह से लंबाई में कटा हुआ पत्ता गोभी को मैं डाल करके सौते कर ले रही हूँ हाई फ्लेम पर।
गैस का फ्लेम एकदम हाई ही रखना है, आपको स्लो नहीं करना है। इन सब्जियों को आप बड़ी कढ़ाई में या वॉक आपके पास हो तो उसमें भुने। और मैं इसमें शिमला मिर्च भी डाल दे रही हूँ। आखिर में हाई फ्लेम पे भुनने से इसका क्रंच बना रहता है सब्जियों का। अब मैं हरे प्याज डाल दे रही हूँ कुछ। देखिए, सब्जी भून चुका है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल ले रही हूँ। सारे सब्जियों को मैं प्लेट में निकाल ली हूँ। अब मैं एक प्लेट में बारीक कटा हुआ लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, प्याज और स्प्रिंग ऑनियन ली हूँ। सेम कढ़ाई में मैं एक बड़ा चम्मच और तेल डाल करके सबसे पहले बारीक कटा हुआ अदरक, इसके बाद बारीक कटा लहसुन डाल करके मैं हल्का गुलाबी कर ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना, बस हल्का सा कलर चेंज हो जाए, बस उतना ही भुनना है गार्लिक को। अब मैं दो हरी मिर्च इस तरह से लंबाई में काट करके डाली हूँ। अब मैं हरे प्याज को डाल दे रही हूँ वाइट वाले हिस्से को। और साथ में मैं इसमें एक छोटा प्याज इस तरह से स्लाइस करके डाल रही हूँ। प्याज को भी इन सब सब्जियों के साथ मैं भून ले रही हूँ। फ्लेम को हाई रखना है, आप हाई फ्लेम पे ही भूनें। अब मैं इधर प्लेट में धनिया के डंठल ली हूँ बारीक काट करके और हरे प्याज और टमाटर ली हूँ एक। टमाटर का बीज मैं निकाल करके काटी हूँ स्लाइस में। सबसे पहले मैं धनिया के डंठल डाल दे रही हूँ। इसमें डाल करके मैं भून ले रही हूँ। धनिया के डंठल का स्वाद इसमें काफ़ी अच्छा लगता है इस रेसिपी में। अब मैं स्लाइस में कटा हुआ टमाटर डाल दे रही हूँ। दो तीन मिनट तक भुनना है इन सब सब्जियों को। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है।
अब मैं इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैं लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ। और एक छोटा चम्मच मैं जीरा पाउडर डाली हूँ, भुना हुआ। ये जीरा पाउडर है। आप चाहे तो इसी समय आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। मैं गरम मसाला पाउडर नहीं यूज़ कर रही हूँ। अब मैं vegetablestock को सब्जी को हटा करके डाल दे रही हूँ। आपके पास अगर vegetablestock ना रहे तो आप पानी भी डाल सकते हैं। अब मैं सोया सॉस और विनेगर और रेड चिली सॉस मैं डाल दे रही हूँ और कुछ हरे प्याज के पत्ते डाल दे रही हूँ। इन सबको बॉयल होने के लिए मैं रख दे रही हूँ। अब नमक डाल दी हूँ स्वाद के अनुसार। और जो वेजिटेबल को मैं सौते करके रखी थी उन्हें भी डाल दे रही हूँ इन सूप में। इन सबको हाई फ्लेम में मैं दो से तीन मिनट पकाऊंगी। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। सूप हमारा देखिए बॉयल हो चुका है। अब मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर ली हूँ। अब चलिए थुक्पा को सर्व करते हैं एक बोल में। सबसे पहले मैं नूडल्स डाल दे रही हूँ, बॉयल किया हुआ नूडल्स को को मैं रख दी हूँ। अब नूडल्स अपने हिसाब से रख सकते हैं और ऊपर से मैं इन सूप को डाल दे रही हूँ। इन सब्जियों के साथ इन सूप को मैं डाल रही हूँ। इसे इसी तरह सर्व किया जाता है। नूडल्स के ऊपर इन सब्जियों और सूप को डाला जाता है। अब मैं इसके ऊपर हरे प्याज को छिड़क दे रही हूँ ऊपर से। गार्निश कर दे रही हूँ मैं हरे प्याज से। अब मैं मोमो चटनी जो बना कर रखी थी उसे भी इसके ऊपर रख दे रही हूँ। ये काफ़ी अच्छा लगता है मोमो चटनी इसके साथ, थुक्पा के साथ। आप चाहे तो इसे बिना मोमो चटनी के भी खा सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं हो तो आप इसे भी ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मोमो चटनी के साथ ये काफ़ी टेस्टी लगता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें अपने घर पर और अपने एक्सपीरियंस मुझसे शेयर करें कि आपको थुक्पा की रेसिपी कैसी लगी। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thank you.